दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि clear cache karne se kya hota hai। जब आप अपने फ़ोन में किसी भी ऐप पर थोड़ी देर टैप करे रहते हैं तो आपको एक ऐप इन्फो का ऑप्शन दिखाता है। जब आप इस पर क्लिक करते हैं तो आपको नीचे क्लियर डाटा का एक ऑप्शन दिखाता है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको एक clear cache का ऑप्शन दिखा देता है। ये क्या होता है, जब आप यहाँ पे क्लिक करके यहाँ पे ओके कर देंगे तो इस ऐप की जो है पूरी कैशे फाइल्स जो है वो डिलीट हो जाएंगी। किसी भी ऐप का आप जैसे अपने फ़ोन में किसी भी ऐप का कैशे क्लियर करेंगे तो उसकी कैशे फाइल्स डिलीट हो जाएंगी। ये कैशे फाइल्स होता क्या है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मान लेते हैं आपने, आप क्रोम पर किसी वेबसाइट पे गए, जैसे मान लेते हैं आपने क्रोम में फ्लिपकार्ट खोल लिया, फ्लिपकार्ट डॉट कॉम, तो होगा क्या, जब आप उस पर जाएंगे तो एक वेबसाइट का लेआउट होता है पूरा ना, कहीं पर अकाउंट लिखा आ रहा है, कहीं पे आ, आ, क्या कहते हैं कैटेगरीज लिखा आ रहा है, या फिर होम पेज जो होता है उसका उस पर कुछ इमेजेस टाइप की होती हैं, तो वो सब क्रोम जो है वो स्टोर कर लेता है आपकी मेमोरी में टेम्परेरली। उसी को हम लोग कैशे फाइल्स कहते हैं। तो जब दोबारा आप फिर से क्रोम ओपन करेंगे, फ्लिपकार्ट डॉट कॉम पर जाएंगे, तो उससे होगा क्या, वो सर्वर से नहीं लोड करके दिखाएगा आपको, वो तो आपके फ़ोन में जो है ऑलरेडी फाइल्स स्टोर कर चुका होगा, कैशे फाइल्स जिसको हम लोग कहते हैं, तो वो उसी से एक्सेस करके आपको दिखा देता है। इससे आपकी साइट जो है वो जल्दी लोड हो जाएगी। आप जब अपने फ़ोन में दोबारा वो साइट खोलेंगे तो तुरंत आपको फास्टर लोड हो जाएगी आपके फ़ोन में। तो वो कैशे फाइल्स होती हैं। तो इसीलिए जब आप किसी भी ऐप का अपने फ़ोन में clear cache करते हैं, ओके, तो उससे उसकी कैशे फाइल्स बस डिलीट हो जाती हैं। इससे आपका कोई भी डाटा वगैरह नहीं डिलीट होगा। आप जब दोबारा हो सकता अपना ऐप ओपन करें तो हल्का सा स्लो आपको महसूस करें, बस एक बार ओपन करेंगे उसके बाद फिर आपका नॉर्मल चलने लगेगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस, ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए।